ये है गोदरेज का नया smart lock. आजकल हर एक चीज़ स्मार्ट हो चुकी है और अगर आप कोई लॉक खरीदने का सोच रहे हैं तो ये एक स्मार्ट ऑप्शन है। ये है Godrej Catus touch plus smart lock. देखते रहिए। तो मेरे पास ये दो लॉक्स है। ये जो लॉक है मैं काफ़ी समय से यूज़ कर रहा हूँ और ये है गोदरेज का नया smart lock जिसका इंस्टॉलेशन हो चुका है। तो ये जो ट्रेडिशनल लॉक मैं यूज़ कर रहा हूँ और हो सकता है कि आप में से काफ़ी लोग ये जो ट्रेडिशनल लॉक यूज़ कर रहे होंगे, इसे खोलने के लिए आपको चाबी की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन ये जो smart lock है ये बहुत सारे अनलॉक ऑप्शंस के साथ में आता है। बेसिकली आपको चाबी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो smart lock है ये बाहर से ऐसा दिखता है। लुक्स की अगर बात करें तो एकदम क्लासी लेवल का है। काफ़ी बढ़िया तरीके से जो डोर का डिज़ाइन है उसके साथ में ये ब्लेंड हो जाएगा। जैसे ट्रेडिशनल लॉक्स का इंस्टॉलेशन होता है तो ये जो smart lock है इसका इंस्टॉलेशन भी उसी प्रकार का है। तो ये जो लॉक है इसे अनलॉक करने के लिए एक तो fingerprint ऑप्शन है, ये देखिए कुछ ही सेकंड्स के बाद ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाता है। दूसरा ऑप्शन है पिन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न्यूमरिक पैड आपको मिलता है जो कि कुछ ही देर के बाद गायब हो जाता है। पिन अनलॉक का ऑप्शन भी इसमें दिया हुआ है। नेक्स्ट ऑप्शन है RFID cards. ये देखिए अब ये अनलॉक हो गया है। इस प्रकार के कार्ड्स भी मिलते हैं और आप इस प्रकार के कार्ड्स के लिए भी जा सकते हैं, अलग से आप खरीद सकते हैं। इसमें की का भी ऑप्शन दिया हुआ है। ये जो कीज़ है इसे आप बेसिकली यहाँ पर नीचे ऑप्शन दिया हुआ है उसे यूज़ करके अनलॉक कर सकते हैं। ये देखिए एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑप्शन है गोदरेज कनेक्ट एप्लीकेशन जो है उसे यूज़ करके ये जो लॉक है इसके साथ में आप वाईफाई के ज़रिए कनेक्ट कर सकते हैं और दुनिया के किसी भी कोने से ये जो लॉक है इसे अनलॉक कर सकते हैं या फिर लॉक कर सकते हैं। मान लीजिए आपके घर में कोई गेस्ट आया हुआ है और आपको उन्हें अलाउ करना है तो बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप गेस्ट को बोल सकते हैं फ़ोन पर ये जो लॉक है इसके ऊपर ज़ीरो हाश टाइप करें और आपको फ़ोन पर ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपको ऑप्शन मिलता है, आप रिजेक्ट कर सकते हैं या फिर एग्री कर सकते हैं। अब मैंने इसे अनलॉक कर दिया है और ये देखिए डोर जो है ये अनलॉक हो चुका है और जो गेस्ट है वो ईजिली आपके घर में प्रवेश कर पाएंगे। ये जो एप्लीकेशन है ये ट्रैकिंग भी करता है, आपको पता चल जाएगा कि कितने लोगों ने ये जो लॉक है इसे यूज़ किया है, इनकरेक्ट कोड कितनी बार एंटर हुआ है वगैरह वगैरह। प्लस अगर आप चाहें तो मेंबर को एक्सेस भी दे सकते हैं ये जो एप्लीकेशन है इसका। ये जो लॉक है इसे सेटअप करना बहुत ही आसान है। आपको एक तो master password pin use करना है। तो अब मैं जो नया यूज़र है वो ऐड करने की कोशिश करता हूँ। मेरा जो मेन पासवर्ड है वो मैंने एंटर कर दिया है। उसके बाद में वन हाश मतलब कि add new user, two hash मतलब कि जो fingerprint है वो मुझे ऐड करना है, मुझे डिफाइन करना है। ज़ीरो टू से लेकर नाइन्टी नाइन जो नंबर है तो ज़ीरो फाइव मैं ऐड करता हूँ हाश। और अब मुझे जब ये ब्लिंक हो रहा है मुझे जो fingerprint है यूज़र का वो यहाँ पर रजिस्टर करना है। तो अब मैंने वो कर दिया है। अब जो यूज़र है जो मैंने डिफाइन किया है नंबर ज़ीरो फाइव वो अब रजिस्टर हो चुका है और वो इस लॉक को अपने fingerprint के ज़रिए अनलॉक कर पाएगा।
ये देखिए, तो इस प्रकार से आप जो यूज़र है उसे ऐड कर पाएंगे, बहुत ही आसान है। तो उसी तरीके से आप इसमें 99 पिन्स या फिर 99 स्मार्ट कार्ड्स को ऐड कर पाएंगे। और भी कुछ सेटिंग्स है जो कि आपको यूज़र मैनुअल में मिल जाएगा। अब अंदर से ये इस प्रकार का दिखता है और अंदर से आप आसानी से इसे खोल पाएंगे। ये देखिए, ये है फर्स्ट बॉल्ट, ये है सेकंड, तो ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये देखिए, बाहर से भी मैं इस प्रकार से लॉक कर सकता हूँ। तो बेसिकली जब आप इस डोर को बंद करेंगे तो ये इस प्रकार से सिक्योर हो जाएगा। अब मान लीजिए आपको प्रिवेसी चाहिए तो यहाँ पर नीचे ये बटन दिया हुआ है। ये जो बटन है अगर आप इसे ऊपर मूव करेंगे तो बाहर से कोई भी fingerprint, पिन या फिर जो स्मार्ट कार्ड है उसे यूज़ करके एंट्री नहीं कर पाएगा, लेकिन जो एडमिन यूज़र है वो एंटर कर सकता है। चलिए अब इसे अनलॉक करने की कोशिश करते हैं। जो प्रिवेसी बटन है उसे मैंने एक्टिवेट किया हुआ है और मैं अनलॉक करने की कोशिश करता हूँ। ये जो कार्ड है ये यूज़ करते हैं। ये देखिए, अब ये काम नहीं कर रहा है। मैं मेरा जो fingerprint है वो यूज़ करता हूँ, ये भी काम नहीं कर रहा है। लेकिन अगर मेरे पास एडमिन पासवर्ड है तो वो एंटर करने के बाद अब ये अनलॉक हो गया है। और एक बार आप इसे खोल लेते हैं तो जो प्रिवेसी बटन है वो अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है, मतलब कि जो प्रिवेसी फीचर है वो डिसेबल हो जाता है। ये जो लॉक है इसमें आपको चार बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी। और बैटरी लाइफ की अगर बात करें तो तकरीबन सिक्स मंथ से लेकर वन ईयर डिपेंड करता है कि जो लॉक है कितना यूज़ होता है। यहाँ पर एक रीसेट का बटन भी दिया हुआ है इनकेस अगर आपको इसे रीसेट करना है तो। तो ये जो भी सिस्टम है ये अंदर की तरफ है, बाहर की तरफ नहीं है। और इनकेस मान लीजिए जो बैटरी है वो ड्रेन हो चुका है, इनफैक्ट जब बैटरी काफ़ी लो होगा तब आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, बीप नोटिफिकेशन। लेकिन in case battery completely drain हो चुका है कुछ कारणवश, एक ऑप्शन ये है कि आप जो कीज़ है वो यूज़ करें और दूसरा ऑप्शन ये है कि यहाँ पर नीचे एक पोर्ट दिया हुआ है, वहाँ पर आप पावर बैंक को कनेक्ट कर सकते हैं और टेम्परेरी जो सिस्टम है वो एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद में आप ये जो बैटरीज है इन्हें इमीडिएटली रिप्लेस कर सकते हैं। तो जो सिस्टम है ये बहुत ही सिक्योर है और बहुत ही ईजी टू यूज़ है। बेसिकली आपको कीज़ लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। जब सिक्योरिटी की बात आती है तो ज़्यादा करके जो लोग हैं ये गोदरेज ब्रांड प्रेफर करते हैं, खास करके लॉक्स के लिए। आपने देखा होगा काफ़ी घरों में गोदरेज लॉक्स यूज़ होता है। तो ये जो smart lock है ये मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी लोगों को पसंद आने वाला है, खास करके अगर आप एक टेक सैवी पर्सन हैं। ऑफकोर्स ये उसी प्रकार का सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है जैसे कि ट्रेडिशनल लॉक्स, लेकिन अगर यूसेबिलिटी की बात करें तो बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। कह सकते हैं कि एक तरह से बहुत ही कन्वीनियंट है। और इसकी जो बेस्ट चीज़ मुझे लगी वो ये है कि आप एप्लीकेशन यूज़ करके रिमोटली ये जो डोर है इसे अनलॉक कर सकते हैं या फिर लॉक कर सकते हैं। मतलब कि किसी व्यक्ति को अनलॉक करके अपने घर का एक्सेस दे सकते हैं या फिर जो एक्सेस है वो डिनाई कर सकते हैं। अब यही सेम चीज़ जो पुराने टाइप के लॉक्स हैं, ट्रेडिशनल लॉक्स, उनसे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो पुराने टाइप के ट्रेडिशनल लॉक्स हैं उनके लिए आपको जो कीज़ हैं उसकी ज़रूरत पड़ेगी। ये जो लॉक है smart lock, ये बेसिकली कीलेस एंट्री है। घर में जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उनके लिए मैंने एक फिंगरप्रिंट आईडी बना दिया है इंडिविजुअल मेंबर्स का, प्लस एक पिन मैंने क्रिएट किया हुआ है जस्ट इन केस फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा तो जो पिन है इसे यूज़ करके आप एंट्री कर पाएंगे। अब ये जो प्रोडक्ट है इसका प्राइसिंग क्या है और आप कहाँ से इसे खरीद सकते हैं उसके बारे में जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।